नमस्कार दोस्तों, आपका इस वीडियो में स्वागत है और ये है O2 IAS Academy। मेरा नाम कृतिका है और आज इस सेशन में हम आगे बढ़ रहे हैं अपनी सीरीज के साथ में दी भलोकरा सीरीज। सो जो लोग जानते हैं, जो पहले से जुड़े हुए हैं, वो लोग जानते हैं कि हम वंडरलैंड कवर कर रहे हैं and the people who are new, उनको मैं बताना चाहती हूँ कि jagmohan balokhra की लिखी गई द वंडरलैंड को हम कवर कर रहे हैं चैप्टर बाय चैप्टर। सो बहुत लोगों की क्वेरीज आई हैं कि क्या आप सिर्फ history कर रहे हैं, क्योंकि maybe if you guys are new watching these videos तो आपके सजेशन में सिर्फ history आ रही होगी, क्योंकि अभी हम डिस्ट्रिक्ट history यहाँ पर कवर कर रहे हैं। लेकिन स्टार्टिंग uh, में हमने geography किया, आर्ट एंड कल्चर किया, then again आपके पीपल, जो आपका सोशल कस्टम्स हैं वो सब हमने ऑलरेडी कवर किया है। हम uh, अपने टाइमलाइन के हिसाब से जो है आजकल यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट history कर रहे हैं। इसके बाद में हम आपका फ्रीडम मूवमेंट है वो देखेंगे, then आपके वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, जो जो आगे वाले चैप्टर्स हैं यूजुअली वो हमने पहले कवर किए थे वीडियोज में, लेकिन उनको फिर से हम इस सीरीज में कवर करेंगे। ये हमारा सेवन्थ चैप्टर चल रहा है jagmohan balokhra की वंडरलैंड का, एंड हमारा अपना जो है ये ट्वेंटी फिफ्थ लेक्चर चल रहा है। यहाँ पर हम आज Sirmaur डिस्ट्रिक्ट की history डिस्कस करने वाले हैं। सो uh, बने रहिएगा, लास्ट तक एंड तक वीडियो देखिएगा। अगर आपका कोई भी क्वेरी है you can do contact me on this handle, और आप जो अकेडमी का नंबर है उसके ऊपर कॉल uh, कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, and we will try to solve your queries, right. Then हम बात करते हैं इन लेक्चर्स की पीडीएफ की, जो कि पढ़ना इंपॉर्टेंट है, वो आपको हमारी ऐप पर मिलेंगी। uh, यहाँ पर आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा, right. Again as I am telling all the times, हर बार मैं बोल रही हूँ कि मई एंड में आपका एग्जाम आने वाला है HPAS का। If you are preparing, the best way to prepare is आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को परफॉर्म करें। If you can get a book जिसमें आपका क्वेश्चन बैंक है HP GK का, that's well and good, आप वहाँ पर परफॉर्म करिए। अदरवाइज खुद को अभी एनालिसिस अगर करना है कि किस तरीके की तैयारी है, तो हाँ, आप हमारी ऐप पर चल रही टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। पहले तीन test free of cost available हैं, अनलिमिटेड नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स हैं, एआई पावर जो है यहाँ पर आपका एनालिसिस किया जाता है। So you can go and check it out there, right. चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। Then Sirmaur की अगर हम बात कर रहे हैं तो बेसिक क्या होता है, आपके राजा के कितने राजा थे, कौन सा इवेंट इंपॉर्टेंट था, कौन सी बैटल्स लड़ी गई हैं, और आ, कौन से लाइक बेसिक जो आपका स्ट्रक्चर है वो खड़ा किया जाता है। आपके कोई टेम्पल्स हैं, फोर्ट्स हैं, आपकी कोई सिटीज़ हैं, who were the founders of the city, ये सब चीज़ें ही आपके एक जब आप डिस्ट्रिक्ट पढ़ते हैं तो इंपॉर्टेंट रहती हैं, राइट। Sirmaur की अगर हम लोकेशन देखें तो लोकेशन बहुत इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर ये अपना बॉर्डर शेयर करता है हरियाणा के साथ में, उत्तराखंड के साथ में, ऊपर शिमला एंड सोलन के साथ में, और नीचे यहाँ पे थोड़ा सा यूपी के साथ में भी अपना बॉर्डर ये शेयर करता है।
तो जब भी सब स्पेशली हम history पढ़ रहे हैं, हम देखते हैं कि इसकी ये तो अभी जब आपका इंडिपेंडेंस के बाद में रिस्ट्रक्चराइजेशन की गई तब यहाँ पर हमने देखा किस तरीके से Sirmaur ने शेप लिया। उससे पहले उत्तराखंड का पार्ट भी इसमें हुआ करता था, Sirmaur रियासत में हुआ करता था। Then Shimla के बहुत सारे एरियाज हैं, जुब्बल है, हाटकोटी है, सो ये सारे के सारे Sirmaur रियासत में आया करते थे। Then again Haryana की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका पिंजौर आ जाता है, पटियाला है, इन सब का इम्पोर्टेंस Sirmaur के लिए हम देखते हैं। जब यहाँ के राजा एक्सपैंड करने लगते हैं अपनी टेरिटरी को तो इस साइड भी जाते हैं, इस साइड भी जाते हैं, एंड then again इधर हमें इस तरीके से उनका एक्सपेंशनिज्म देखने को मिलता है। इसको बताने का एक इम्पॉर्टेंट जो रीज़न है that is आपको अगर लोकेशन पता होती है तो इसकी वजह से आपको बहुत हेल्प मिलता है कि किस तरीके से कहाँ कहाँ टेरिटरी थी और कहाँ कहाँ वो एक्सपैंड किया करते थे, कहाँ कहाँ पे अटैक होते थे, बैटल होते थे, राइट। रूलर्स की अगर हम बात करें, बहुत सारे रूलर्स हैं, as you can see 47 rulers हैं। हर एक रूलर की कहानी है, हमें सारी की सारी नहीं पढ़नी है। I am requesting you कि प्लीज प्लीज इसके बाद में वंडरलैंड मत उठाइएगा। I have used in like invested a lot of time in this and it's not worth it. बहुत सारे राजा जो हैं, क्योंकि सिंस अभी आपकी जो राजगद्दी है उसके लिए बहुत सारे कॉन्स्पिरेसीज होती थी, बहुत सारी लड़ाइयाँ होती थी और बहुत सारी स्टोरीज, हर एक राजा के साथ में स्टोरी जुड़ी हुई है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो इम्पोर्टेंट है। हर एक राजा जो है वो छोटा ही आपका राजा बन जाता था छः या सात साल की उम्र में, फिर कोई और ध्यान रखता था। जो बेसिक स्टोरी है, बेसिक प्लॉट है, वो सेम ही रहता है। सो हमें सारा का सारा नहीं पढ़ना है, राइट। इनमें से हम देख लेंगे कि कौन कौन इंपॉर्टेंट है, उन्हें आगे हम पढ़ने वाले हैं। ओरिजिन की बात करते हैं कि Sirmaur का ओरिजिन कहाँ से हुआ। तो यहाँ पर हमें बहुत सारे सिनेरियोज देखने को मिलते हैं। पहला सिनेरियो जो है वो माना जाता है कि आपका सीनियर पोजीशन रखता था Sirmaur, यानी कि सीनियर था, सुपरमेसी रखता था और रियासतों के ऊपर, इसकी वजह से इसका नाम Sirmaur पड़ा। सेकंड सिनेरियो हमें देखने को मिलता है कि जो Sirmaur है वो कैपिटल हुआ करती थी एक रियासत की, इसकी वजह से उसको ही हमने अगेन जो है उसका नाम Sirmaur रखा। तीसरा हमें जो आइडिया देखने को, वर्जन देखने को मिलता है कि एक राजा थे, राजा रसालू, वो आपके आए थे नीचे साउथ से। अगेन जैसे हम हमेशा देखते हैं कि आपके वो नीचे वाली साइड से आते हैं, आपके जो द्रविडियन रेस थी या हम जो थे यहाँ पर कुलारियन रेस रूल क्या करती थी, तो वो जैसलमेर से आपके आए। अक्सर हम कहते हैं that we are the descendants of Rajasthani people only, these are the facts जिनके बेस पर वो कहा जाता है, ठीक है। तो वो यहाँ पर आए और उन्होंने अपना रूल करना शुरू किया। तो माना जाता है इनके कोई एंशिएंट रूलर हुआ करते थे जिनका नाम Sirmaur था, उनके नाम पर Sirmaur रियासत का नाम पड़ा। लेकिन कई कई जगह पे ये भी लिखा गया है कि राजा रसालू के बेटे का नाम Sirmaur था, इसलिए यहाँ पर इस जो पूरी रियासत है इसका नाम Sirmaur पड़ा। तो बहुत सारे वर्जन्स हैं, लेकिन you should have an idea कि किस तरीके से ये बात की जा रही है।
फिर हम क्या देखते हैं यहाँ पर कि इसका मेन सोर्स कौन सा है। इसका मेन सोर्स है कंवर रणजौर सिंह की लिखी गई तारीख रियासत Sirmaur का। अब क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं आपको टाइमलाइन के हिसाब से और सोर्सेज के हिसाब से अलग हैं, वेयर एज इस किताब के हिसाब से अलग है। तो कई बार आपको वर्जन्स जो हैं दो डिफरेंट देखने को मिलते हैं, एक है जो मेजर सोर्सेज के हिसाब से चल रहा है, एक इस किताब के हिसाब से, लेकिन इसको एक इंपॉर्टेंट सोर्स माना जाता है Sirmaur की history में। फिर हम कैपिटल्स की अगर हम बात करते हैं तो बहुत सारी कैपिटल्स हैं यहाँ पर, ठीक है। राजमान से कालसी हुई, कालसी आपका उत्तराखंड में आता है, देन रतेश हुई, कोट देवथल हुई, देन नाहन हुई। अब इंपॉर्टेंट क्या है कि कौन से वो राजा है जिसने राजमन से कालसी की, कालसी से रतेश, रतेश से कोल देवथल और फिर लास्ट में जो नाहन है उसकी स्थापना किसने की। As I told you these are the question जो अगर आपको आते हैं, या तो ये आपको आते हैं या तो नहीं आते, इसमें आप गेस नहीं कर सकते हो, दैट्स वाई ये आपको याद होने चाहिए कि किसने किया, राइट। यहाँ पर इस रियासत में हम देखते हैं कि प्रकाश, ये अपना जो आगे सरनेम है प्रकाश सिंह, उसे यहाँ पर यूज करते हैं। तो पहले जैसे कोई राजकुमार धर्म प्रक, Dharam Prakash था तो बाद में वो राजा Dharam Prakash बनता है। इस तरीके से प्रकाश सिंह जो है यहाँ पर सरनेम यूज किया जा रहा है इस डिस्ट्रिक्ट में, इस रियासत में। तो इससे पहले बहुत सारे और रूलर्स भी थे, लेकिन इतना कुछ इंपॉर्टेंट उनके टाइम पे हुआ नहीं जो हमें याद रखने की ज़रूरत है। तो हम शुरू करेंगे राजा उदित प्रकाश से। राजा राजा उदित प्रकाश जो थे उन्होंने रूल किया आपका, and then he was the one जिसने राजवन से कालसी को आपकी जो कैपिटल है उसको शिफ्ट किया था। तो ये इनके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट है। फिर आते हैं आपके कौल प्रकाश, इनके टाइम पे इंपॉर्टेंट क्या है। तो देखिए अगर आप ये पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं जितने भी जब ये पीडीएफ में आएगा, क्योंकि ये थोड़ा भूमिका बांधने के लिए है। लेकिन अभी जो मैं बोल रही हूँ मैं सिर्फ पॉइंटर्स को यहाँ पर आपको बताऊंगी कि किसके ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस बनते हैं, ठीक है। कौल प्रकाश की अगर हम बात करें, he started ruling after his father, and हम देख सकते हैं अगेन एक्सपेंशनिज्म में वो जाते हैं, जुब्बल बालसन थरोच को अपनी ट्रिब्यूटरीज बनाते हैं। अभी ये सारी की सारी जो है शिमला में आती हैं, यानी कि महासू डिस्ट्रिक्ट में ये उस वक्त आया करती थी, वहां पर वो गए और उन्होंने उन्हें Sirmaur की ट्रिब्यूटरीज बनाया। फिर उसके बाद में हम देखते हैं कि जो रजिया सुल्तान है, अगर if you are preparing you already know the whole story, so she was the daughter of Iltutmish, and हम यहाँ पर क्या देख सकते हैं, she was the only only first last कुछ भी बोल सकते हैं आप, female ruler of the Delhi Sultanate. So वो यहाँ पर क्या हुआ था, उनके खिलाफ जब कॉन्स्पिरेसी रची गई या उनका जो वहाँ पे uh, विरोध किया गया, वहाँ पर एक रिबेल जिसने किया था वो थे निज़ामुल मुल्क मोहम्मद खान, और वो खड़े हुए, उन्होंने जब रिबेल किया तो आपके रजिया सुल्तान भाग कर आई थी और उन्होंने शरण ली थी आपके Sirmaur बरदार में। वो अभी आपका जो सराहनपुर वाला एरिया है उसमें आता है, राइट। सो रजिया सुल्तान किसके टाइम पे आई थी? कौल प्रकाश के टाइम पे आई थी। ये बात आपको पता होनी जरूरी है।
नेक्स्ट आ जाते हैं आपके Sumer Prakash. Sumer Prakash was the one जिसने आपकी जो अगेन आपकी कैपिटल है उसको रतेश में रतेश में बनाया था। वहां पे उसने अपना फोर्ट भी बनाया और उसको कैपिटल भी यहाँ पर बनाया। तो यही सुमेर प्रकाश के बारे में इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ही काफी टाइम तक हमें रतेश ही कैपिटल देखने को मिलेगी। नेक्स्ट आ जाते हैं राजा सूरज प्रकाश। सो, इनके टाइम पे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एक्चुअल में क्या हुआ कि कालसी से रतेश मूव कर गए, तो वहां पर वो जब रूल कर रहे थे तो उन्हें उन्होंने देखा थोड़े टाइम के बाद कि कालसी में रिवोल्ट होने शुरू हो गए। सो, वहां पर बहुत सारे अटैक्स किए गए, रिवोल्ट्स देखने को मिले। तो माना जाता है कि जो राजा सूरज प्रकाश की सबसे बड़ी बेटी थी उसने उसको वहां पर, she was a able warrior, और उसने कालसी में चल रहे रिवोल्ट को दबाया था। यही इंपॉर्टेंट है इसके बारे में। नेक्स्ट कम राजा भगत प्रकाश। इनके टाइम पे क्या हुआ, फिरोज शाह तुगलक की ट्रिब्यूटरी बन गया था। तो एक इंपॉर्टेंट बात जो आपके Sirmaur के बारे में है कि इन यहाँ पे ना हमें ज़्यादा बैटल्स देखने को नहीं मिलती हैं। जैसे आपके कोई भी रूलर्स थे, जैसे आपके मुगल्स आए, तुगलक्स आए, या फिर आपके आगे ब्रिटिशर्स ही आए, तो इनके टाइम पे भी ना इन्होंने कोई ज़्यादा मतलब पंगे नहीं लिए इन लोग से, ये बस अग्री कर गए, जिसकी वजह से ये फ़ायदे में भी रहे। इन्होंने ज़्यादा बैटल्स नहीं देखी हैं। मुगल्स के टाइम पे ये आराम से ट्रिब्यूटरी बन गए, इन्होंने अपना जो रेवेन्यू था वो दिया और अच्छे से जो है अपना रूल किया। ब्रिटिशर्स के टाइम पे भी यही होगा, जब हम आगे भी देखेंगे तो हम देखते हैं कि इन्होंने अगेन वर्ल्ड वॉर है या 1857 का जो रिवोल्ट है उसमें ब्रिटिशर्स की हेल्प की, जिसकी वजह से इनको कभी जो है आपके महंगे रोब देखने को रोब्स दिए जा रहे हैं या फिर इनको अच्छे अच्छे टाइटल्स दिए जा रहे हैं, बहुत सारा पैसा आता था और इनको ऑटोनॉमी बेसिकली मिली हुई थी, अपने हिसाब से बहुत सारी पावर इनके पास थी और रूल किया करते थे। तो ये बात आपको याद रखनी है जब भी आप Sirmaur पढ़ते हैं। तो राजा भगत प्रकाश की हम बात कर रहे हैं, इनके टाइम पे फिरोज शाह तुगलक थे यहाँ पर 1388 तक फिरोज शाह तुगलक ने रूल किया और जो आपकी ये Sirmaur रियासत थी ये उनकी ट्रिब्यूटरी यहाँ पर बनी हुई थी। नेक्स्ट आ जाते हैं आपका राजा वीर प्रकाश। सो Sirmaur में क्या होता था कि जो आपके देवी देवता हैं, कुल देवी देवता, उनको कुछ ना कुछ जो है दिया जाता था या फिर उनकी जो पूजा है वो उनकी रॉयल फैमिली किया करती थी, आगे भी करती रहेगी। तो उस तरीके से यहाँ पर इन्होंने जो आपके राजा वीर प्रकाश हैं, इन्होंने एक गॉडेस का टेम्पल, जो दुर्गा है उनका टेम्पल वहां पर बनवाया था पब्बर के किनारे, तो हाटकोटी में, जो कि अब शिमला में चला गया है, लेकिन उस वक्त उन्होंने यहाँ पर ये बनाया था आपका। एक और जो फोर्ट इन्होंने बनाया था उसका नाम है रवाईगढ़। अगेन आपके जुब्बल और रवाईगढ़, रवाई के बीच में ये यहाँ पर इन्होंने ये फोर्ट बनवाया था, राइट।
नेक्स्ट आगे आपके राजा ब्रह्म प्रकाश, इनके टाइम पे सिर्फ इतना हुआ, इंपॉर्टेंट जो हम देखने देखते हैं वो है कि इन्होंने रतेश से कैपिटल किसमें कहाँ ले गए, कोट द्योथल में ले गए, जो अगेन थोड़े टाइम तक रहेगी। फिर दो इसके वर्जन हमें देखने को मिलते हैं, एक तो ये नॉर्मल सा है जो आपके कंवर रणजोड़ सिंह हैं उनके हिसाब से कोट द्योथल कैपिटल थी, वेरस जो गजट है वो कहता है कि रतेश प्रांगण में ही रहे थे, लेकिन वहां पर एक जो छोटी जगह थी कोट और गिजड़ी, वहां पर इनकी कैपिटल को इन्होंने शिफ्ट किया था। सो ये थोड़ा सा कॉन्ट्रडिक्टिंग है, पर आपको कोट द्योथल या कोट गिजड़ी भी याद रहता है तो चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट इज Raja Karam Prakash. अब ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं because he is the founder of Nahan district and the fort as well. जो मतलब आपका नाहन का फोर्ट है और जो सिटी है, मतलब आ, क्योंकि वो कैपिटल अपनी बनाने वाले थे तो अच्छे से इन्होंने बनाया और उसकी जो फाउंडेशन है यहाँ पर सेट की। नाहन का नाम पहले नाहर हुआ करता था, it's just like the same जैसे आपका पहले आ, सबाथू हुआ करता था, लेकिन बोलते वो बोलते वो आपका स्पाटू हो गया है। वैसे इसका नाम पहले नाहर हुआ करता था। क्यों हुआ करता था? क्योंकि जो आपके राजा हैं, राजा Karam Prakash, वो एक बाबा को फॉलो किया करते थे, बाबा बनवारी दास को। और माना जाता है कि ये जो बाबा थे जब चलते थे इनके साथ में लायंस जो आपके हैं वो वॉक किया करते थे, और नाहर का मतलब होता है आपका लायन। सो, उसी तरीके से अगेन वहाँ पर जगन्नाथ का जो अभी टेम्पल है वहाँ पर अभी भी उनके जो डिसेंडेंट्स हैं वो पूजा करते हैं, टेम्पल में प्रॉपर जाते हैं। जगन्नाथ को जो है वो वहां पर अच्छी उनकी आराधना की जाती है by the royal family. Next आ गए Medni Prakash. Medni Prakash ये भी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इंटरेस्टिंग है, ये आपको याद रह जाएगा। देखिए पहले इनका नाम था जोगराज, जोगराज से पड़ा Medni Prakash, और फिर औरंगजेब ने इनको टाइटल दिया था मस्त प्रकाश का। सो ये तीनों एक ही हैं, और किसने टाइटल दिया ये याद रखना है, औरंगजेब ने दिया था। अब क्या हुआ, जब हमने सिख रूल देखा था हिमाचल में तो हमने क्या देखा था कि 19 इयर्स की एज में जो आपके गुरु गोबिंद सिंह जी हैं उन्होंने बैटल किया था कहलूर के राजा के साथ में, जिसका नाम था राजा भीमचंद। अभी क्या हुआ था, किस चीज के पीछे, एक वाइट एलिफेंट के पीछे यहाँ पर कुछ बात हो गई थी जो आपके भीमचंद को अपने पोजीशन में निकालना था। आपके आसाम के एक राजा ने गिफ्ट किया था गुरु गोबिंद सिंह जी को और उन्होंने मना कर दिया कि ये मैं नहीं दूंगा। सो उसके पीछे यहाँ पर लड़ाई हुई। इसी की वजह से राजा भीमचंद ने उनको आपके जो आनंदपुर है वहां से निकाल दिया था, या मतलब उनको वहां से इवैक्यूएट किया था, जिसकी वजह से वो चले गए थे Sirmaur की तरफ। Sirmaur में वो Medni Prakash के साथ में नाहन में रहे। उन्होंने गुरु को बुलाया कि आप यहाँ पे रहिए, एंड थोड़े टाइम के बाद जो आपके गुरु गोबिंद सिंह जी हैं वो वहां से चले गए पांवटा साहिब क्यारदादून वैली में। अगेन जब आप Sirmaur देखते हैं तो एकदम कॉर्नर पे यहाँ पर पांवटा साहिब है, वहां पर वो बसे और वहां पर वो काफी सालों तक रहे। तो ये चीज जो है आपको रिलेट कर सकते हैं अब की जो आपकी वाइट एलिफेंट के लिए द बैटल ऑफ भगानी हुई थी। अब ये यहाँ से होगा, जब यहाँ से पांवटा साहिब से मतलब इसमें ना बड़ी स्टोरीज हैं जुड़ी हुई, जब भी मैं आपको सुनाती हूँ तो बहुत शॉर्ट तरीके से सुनाती हूँ ताकि आपको कंफ्यूज ना हो, याद ना रहे। अब अगर मैं थोड़ा सा यहाँ पे बताऊँ तो यहाँ पे गढ़वाल के राजा भी आपके गुरु गोबिंद सिंह जी के दोस्त हुआ करते थे। गढ़वाल के राजा की शादी किसके साथ होने वाली थी? वो होने वाली थी आपके भीमचंद की बेटी के साथ में। फिर जब भीमचंद की बेटी को अब जब गुरु गोबिंद सिंह जी के फ्रेंड थे वो गढ़वाल वाले, तो उन्होंने गिफ्ट्स भेजे। यहाँ पर भीमचंद को ये बुरा लगा और उसने कहा ये शादी नहीं होगी अगर तुम गुरु गोबिंद सिंह जी के साथ में फ्रेंड रहने वाले हो। जब गढ़वाल के राजा ने वो चीजें वापस की तो नो डाउट जो आपके गुरु गोबिंद सिंह जी हैं उनको बुरा लगा और उन्होंने वहां पर भीमचंद के खिलाफ वहां अपनी जो भी आर्मी थी उसको लेके गए। फिर वहां पर बैटल ऑफ भगानी हुई थी, भंगानी या भगानी कहते हैं, है ना। तो ये वाली चीजें हैं कि बैक स्टोरी बहुत लंबी होती है, लेकिन आपको बस थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि मेन चीज क्या थी। मेन चीज आपको एलिमेंट, एक कोई एलिमेंट याद रखना है, जैसे वाइट एलिफेंट है तो फिर वहां से आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट रूलर आ जाते हैं राजा कीरत सिंह। मैंने बताया कि जो नीचे वाला एरिया था आपका हरियाणा, पिंजौर है, पटियाला है, पटियाला के राजा के साथ में हमेशा अच्छे रिलेशन रहे हैं Sirmaur के राजाओं के, तो उसकी हेल्प से उन्होंने पिंजौर फोर्ट पर भी यहाँ पर हमला किया था। फिर इस वक्त क्या हो रहा है कि जो Sirmaur वाला एरिया है, नीचे गढ़वाल है, तो यहाँ पर आ गए हैं आपके गोरखास। तो आपके जो राजा कीरत सिंह थे उन्होंने यहाँ से रिटेलिएट किया था और जो गंगा है उसको कहा था कि गंगा हमारी बाउंड्री रहेगी, एक तरफ गोरखास रहेंगे और एक तरफ Sirmaur रहेगा, Sirmaur की रियासत में आप नहीं आएंगे। सो, यहाँ पर ये ट्रीटी तो साइन कर दी गई, लेकिन जब वहां से आ रहे थे वापस तो किरत प्रकाश की डेथ हो गई थी रास्ते में ही लक्कड़ घाट में। सो, उसके बाद में हम देख सकते हैं कि नो डाउट अभी आप देखिएगा कि गोरखास को उन्होंने बाहर भगाया है, लेकिन एक वक्त ऐसा आएगा जब वो गोरखास को वापस से बुलाएंगे। वो वक्त कौन सा होगा ये हम देखते हैं। फिर आते हैं Dharam Prakash. अब क्या हुआ, एक्चुअल सिनेरियो मैं आपको समझा देती हूँ। संसार चंद अपने एकदम एक्सपैंड कर रहे हैं टेरिटरी, वो अपना चाहते हैं कि कांगड़ा का जो इतना बड़ा एरिया है वो बड़ा होता जाए, सारे रूलर्स को एक एक करके वो आगे बढ़ रहे हैं, उनको अपने अंदर सब्जुगेट कर रहे हैं। यहाँ पर जब वो कहलूर की तरफ आए थे तो राजा महान चंद ने देखा कि यहाँ पर मैं प्रॉब्लम में आने वाला हूँ, सतलुज के दूसरे पार वो पहुंच चुके हैं और अब मैं इस तरफ हूँ, अब मेरी बारी आने वाली है। तो यहाँ से वो हेल्प मांगता है किसकी, वो दो तीन लोग जो हैं एक तरफ आते हैं, Dharam Prakash एक तरफ आए, देन आए आपके महान प्रकाश और फिर हिंदूर के राजा। इन तीनों ने मिलकर देवर अगेंस्ट दी आपके जो ये महाराजा संसार चंद हैं। एंड 1796 में एक बैटल होती है, this is called very bloody battle, Chhatraru में। तो यहाँ पर ये आपकी बैटल हुई एंड देन इसमें अगेन आपकी जो राजा संसार चंद है वो ऑब्वियसली जीत गए और ये लोग जो है वापस इनको बैक ऑफ करना पड़ा। लेकिन वो इम्पॉर्टेंट नहीं है, इसके बाद में असली स्टोरी शुरू होती है। जैसे जब भी मैंने आपको, जब हमने स्पेशली गोरखास का इन्वेजन देखा था उसमें अच्छे से ये स्टोरी हमने कवर की है। आपको धर्म प्रकाश भी याद होगा, Karam Prakash भी याद होगा अगर आपने वो लेक्चर अच्छे से देखा है। अगर नहीं देखा है then go back to the invasion of Gorkhas, उसको अच्छे से देखिए, then you will get an idea कि मैं किस चीज़ की बात कर रही हूँ। ठीक है, Karam Prakash की हम बात करते हैं। नेक्स्ट रूलर आते हैं हमारे Karam Prakash. ये स्टोरी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से सुनना है। सो यहाँ पर क्या हुआ, किशन सिंह एक वजीर था यहाँ पर जो कॉन्स्पिरेसी रचता है अपने जो किंग है उसके खिलाफ। अब किंग को ये जब पता चला तो वो खुद को और अपनी फैमिली को लेके चला जाता है कांगड़ा के फोर्ट में। वहां पर कुछ दिन रहता है, लेकिन अब वहां से जब वापस आने की बारी आती है तो क्या हुआ कि उसका जो छोटा भाई था रतन सिंह, जो Sirmaur में ही रह रहा था, वो यहाँ पर एक बड़ी साजिश रचता है कि अब जो गद्दी है उसके ऊपर मैं बैठने वाला हूँ। इससे डर कर किंग को अपनी फैमिली के साथ देहरादून भागना पड़ता है। यही है वो टाइम जब the course of events will change, क्योंकि देहरादून में वो मिलता है अमर सिंह थापा के साथ में, और फिर वो उनको इनवाइट करता है कि आइए गोरखास जो है, this was the time जब वो अंदर आते हैं और उन्होंने कहा कि आइए मुझे अपने भाई से Sirmaur को छुड़ाना है, उसके बाद आप आगे बढ़ जाइएगा, मुझे मेरा Sirmaur मिल जाएगा। लेकिन बात वही है कि हर बार इसी तरीके का हमें इवेंट्स देखने को मिलते हैं कि Amar Singh Thapa, yes he entered, that's how he entered Sirmaur, that's how he entered Himachal basically. और यहाँ पर वो रतन सिंह को जो है वहाँ से गद्दी से हटाते हैं, लेकिन इसके बाद वो आगे बढ़ जाते हैं, रूल करना शुरू करते हैं, संसार चंद की तरफ चले जाते हैं। वहाँ पर आपके जो फोर्ट है कांगड़ा फोर्ट, उसके बाहर काफ़ी दिन बैठते हैं। वापस आते वो, वो Sirmaur का जो पूरा राजपाट है वो करमचंद को नहीं देते, अमर सिंह थापा वो देते हैं अपने बेटे को रणजोड़ सिंह को। सो, अब यहाँ पर Karam Prakash फिर से कंफ्यूज हो गया कि अब मतलब मेरा एक्चुअल मोटिव तो कुछ और था, लेकिन यहाँ पर कुछ और हो गया, और इसी की वजह से उसको जाना पड़ता है अंबाला। अब वो अंबाला में अगेन अपनी फैमिली के साथ में बैठा हुआ आता है। फिर वहां पे क्या होता है कि उसकी जो बीवी थी वो गुलेर की रानी थी, तो गुलेरी जो रानी है वो जो आपके जर्नल डेविड ऑक्टरलनी है उनसे बात करती है कि जो गोरखाज हैं उन्होंने बड़ा ख़राब कर दिया है और सब कुछ जो है अपने कंट्रोल में ले लिया है, अगर अब नहीं आप कुछ करेंगे तो वो नीचे आएंगे, नीचे आएंगे यानी कि जो आपकी टेरिटरी है उसमें एंटर करने वाले हैं। तो दिस वाज द टाइम जब उन्होंने फिर से हेल्प मांगी थी ब्रिटिशर्स से अगेन अपने Sirmaur का जो राजपाट है वो खुद के पास लेने के लिए, लेकिन ब्रिटिशर्स भी आते हैं और अगेन हम देखते हैं कि एक बैटल होती है वहां पर फोर्ट ऑफ जेतक में, एंड देन एक ही बारी में ब्रिटिशर्स, क्योंकि अपने अपने उस वक्त जब हमने स्पेशली गोरखास पढ़ा है उसमें हमने देखा दी डाउनफॉल ऑफ गोरखा, इसके बहुत सारे रीजंस रहे हैं। तो यहाँ पर पहली ही बारी में जो ब्रिटिश फोर्सेज है वो नाहन को अपने अंडर लेती हैं पूरा टाउन, और गोरखास को खदेड़ कर वो वहां से बाहर निकालते हैं। लेकिन ये भी वो अगेन वही वाला टाइम है जहां पे Karam Prakash को माना, मतलब ब्रिटिशर्स ने देखा कि इसका जो रवैया है वो सही नहीं है, इसकी वजह से वो उसको अगेन गद्दी पर नहीं बिठाते और बिठाते हैं उसके बेटे को फतेह प्रकाश को, जो सबसे बड़ा बेटा था उसका फतेह प्रकाश, उसको जो अभी सिर्फ छह साल का था।
तो उसको राजगद्दी पर बिठाया जाता है। तो ये इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ये आपको पता होनी चाहिए, इसके ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस हैं in mains and pre as well. Next ruler आ गए आपके शमशेर प्रकाश, जिन्होंने रूल करना शुरू किया 1856 में, 42 इयर्स तक रूल किया है। यहाँ पर हम जो मेन चीज़ देखते हैं वो ये कि ये ब्रिटिशर्स की साइड थी, इन्होंने ब्रिटिशर्स को बहुत सपोर्ट किया है। इसके बाद वाला वो जो, इसके बाद जितने भी रूलर्स हैं वो ब्रिटिशर्स के ही साइड पे थे। तो अ, 1857 का जब रिवोल्ट हुआ था, इन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट को काफ़ी ज़्यादा हेल्प किया था, जिसकी वजह से इनको एक, अ, कॉस्टली रोब यहाँ पर दिया गया था और 7 तोपों की सलामी दी गई थी। फिर 1867 तक जाते जाते 10 साल के अंदर अंदर, अ, ब्रिटिश गवर्नमेंट को लगा कि इन्होंने और ज़्यादा हेल्प की है एडमिनिस्ट्रेशन में, तो इन्होंने उनको 11 तोपों की सलामी दी थी। सो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि they were on the sides of the Britishers and यहाँ पर हमें ज़्यादा रिवोल्ट देखने को मिला नहीं, राइट। एंड अगेन उनकी एक रानी हुआ करती थी, she was very good, she used to help him with the administration and everything, जिसके नाम पर, जिसकी याद में उन्होंने रानी ताल बाग, ये जो आपका बाग है यहाँ पर, ये बनाया था। इन्होंने यहाँ पर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को भी ऑर्गेनाइज किया, अपना जो, अ, एक स्टेट फोर्सेस है उसको ऑर्गेनाइज किया, यानी कि he used to have excellent infantry, cavalry, army जो है पूरी उसने अपनी, अ, यहाँ पर अच्छे से बनाई हुई थी। एक सेपरेट कैंटोनमेंट भी बनाया हुआ था जिसको वो सत्यों का पहाड़ कहा करता था। सो इस तरीके से हम राजा शमशेर सिंह को देख सकते हैं। नेक्स्ट हमारे रूलर आते हैं Tikka Surinder Bikram Singh. So since he was also helping the, uh, British army, तो उनको एक टाइटल दिया गया था, he was appointed as the knight commander of the order of the star of India, यानी कि के सी एस आई, जो इस तरीके का टाइटल उनको नाइन, uh, मतलब 1901 में दिया गया था यहाँ पर। देन हम देखते हैं he was also appointed as the member of imperial legislative council. उसके अलावा ही हैज दी, uh, पावर जहां पर वो किसी को, uh, डेथ सेंटेंस जो है वो भी यहाँ पर दे सकता था, जबकि ब्रिटिशर्स टाइम पे ऐसा नहीं था, वो एक्चुअल पावर अपने पास में रखा करते थे। But they had so much faith in Sirmaur as well कि उनको अच्छी इंपॉर्टेंट जो है पावर्स यहाँ पर ऑटोनॉमी, uh, रूल करने की यहाँ पर उन्होंने दी हुई थी। उनके टाइम पे सिंस ये वो वाला टाइम है जहाँ पे आपका प्रायोरिटीज चेंज हो गए हैं, सिर्फ आपको रूल नहीं करना है, सिर्फ आपको रेवेन्यू नहीं लेने हैं, और चीज़ें बहुत सारी आ रही हैं, जैसे आपका पोस्टल सर्विसेज है, कम्युनिकेशन है या आपका ट्रांसपोर्टेशन है, इन सब चीज़ों के ऊपर काम किया जा रहा था। तो ऐसे टाइम पे जो आपके सुरेंद्र विक्रम प्रकाश हैं, उन्होंने आपके एडमिनिस्ट्रेटिव इकोनॉमी और जो पॉलिटिकल, अ, स्टेट था उस वक्त रियासत का, उसके ऊपर काम किया और अच्छे से यहाँ पर डेवलपमेंट, अ, जो इश्यूज थे उनके ऊपर भी काम करने की कोशिश की। So, uh, he also sent the his men to South Africa to help the Britishers. वैसे ही आपके जो नेक्स्ट रूलर है अमर प्रकाश, इन्होंने मेसोपोटामिया में भी अपने जो है, uh, यहाँ से Sirmaur से माइनर्स और सेपर्स भेजे थे, so he help them as well.
हमारे जो ये रूलर आ जाते हैं अगेन Amar Prakash हैं। He had the full powers of lieutenant governor as we can see, and again उसने भी अपना बहुत सारा हेल्प यहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट को दिया है। ही अगेन जो आपका knight commander the star of the order of the star of the India, वो टाइटल इनको भी यहाँ पर दिया हुआ था, वो नवाजा गया था बेसिकली। उसके अलावा इनवैल्यूएबल सर्विस के लिए इनको भी ग्यारह तोपों की सलामी यहाँ पर दी गई थी। फिर हम देखते हैं कि he also inaugurated Mahima library and then 1933 में क्या हुआ दैट ये वहाँ पर अपनी जो रानी हैं उनका इलाज करवाने के लिए गए थे यूरोप में और वियना में ही इनकी डेथ हो गई थी। उसके बाद रूलर आ जाते हैं राजा रंजी राजेंद्र प्रकाश। कुछ इंपॉर्टेंट खास है नहीं इनको, again they were all helping जो आपके ब्रिटिशर्स हैं एंड उनको जो है रिवॉर्ड्स यहाँ पर दिए जा रहे थे। So that is it for today. ये आपके सारे के सारे रूलर्स हैं, इनमें से हमने देखे कितने कितने इंपॉर्टेंट है और कौन कौन सी, जैसे रघुबीर प्रकाश हैं, ये मतलब बेसिकली अगर आपको क्रोनोलॉजी देखनी है कौन किसके फादर हैं तो आप इसको गो थ्रू कर सकते हैं। I would not suggest you to do so. So ये आपके रूलर्स हैं। इसके बाद में रूलर्स और भी थे, अभी भी जैसे आपकी जो रॉयल फैमिली है वो तो चलती है, लेकिन इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे। और क्या हुआ, ये वो वाला वक्त है जब आज़ादी की लहर लोगों में भागने लगी, दौड़ने लगी थी, ठीक है। 1935 के पास में क्या हुआ, आपके प्रजामंडल मूवमेंट शुरू हुई लाहौर सेशन में। उसके बाद में थोड़े ही टाइम में आपका हमें प्रजामंडल Sirmaur भी देखने को मिला। अब ये वहां पर बन गया तो लोगों में आ गया कि नहीं अब हमें राजा भी नहीं चाहिए, हमें डेमोक्रेटाइजेशन चाहिए, हमें अपने राइट चाहिए, क्योंकि लोगों में अवेयरनेस आने लगा। सो अगेन वही चीज़ है। और फिर वहां पर जो प्रजामंडल है वो चौधरी शेर जंग के प्रेसिडेंटशिप के अंडर यहाँ पर चलने लगा। पहले ये बिहाइंड द कर्टन्स हुआ करता था, लोग सामने नहीं बोलते थे, लेकिन वक्त के साथ साथ जैसे जैसे रूलर्स भी इनके वीक होते गए या फिर उन्होंने देखा कि ये तो ब्रिटिशर्स को ही सपोर्ट कर रहे हैं, तो उनको भी कहीं ना कहीं हुआ कि हमारा रूलर ही गलत है। तो इस तरीके से हमने देखा कि मूवमेंट जो है यहाँ पर उठती है। देन यहाँ पर प्रजामंडल के इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं आपके नागेंद्र सिंह है, देवेंद्र सिंह है, राजेंद्र दत्त हैं, किशन सिंह हैं। तो इस तरीके से बहुत सारे लोग हैं। और आपके Sirmaur की हिस्ट्री कभी पूरी नहीं हो सकती अगर आप पंझोता आंदोलन की बात ना करें जो आपका 1942 में हुआ था। आपके वैद सूरज सिंह और आपके लक्ष्मी सिंह जो हैं ये इंपॉर्टेंट लीडर्स रहे हैं। इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो किया है, अगर आपने नहीं देखा है सो वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन में भी अवेलेबल मिलेगा। आ, उसको देख लीजिएगा एक बार कि किस तरीके से स्टोरी है ये Sirmaur की पजोता आंदोलन की। सो, इस तरीके से हम देखते हैं कि बहुत सारा स्ट्रगल हुआ एंड फाइनली आपके जो डॉक्टर वाई एस परमार हैं उन्होंने विजिट किया था और Sirmaur को, और उन्होंने देखा किस तरीके का माहौल है and that was the time when people knew that we want independence. So guys that is it for today. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Do like, share and subscribe. Keep studying, all the very best. Stay happy and stay hopeful.